मैं हूँ Sanjay Mishra और आप सब्सक्राइब कीजिए Siddharth Kannan यूट्यूब चैनल। अभी कीजिए, कर लीजिए, क्या फ़र्क पड़ता है, उंगलियों का काम है, दिमाग का नहीं।
कुछ एक्टर्स ऐसे होते हैं जो उनका नाम सुनते ही हमें मालूम है कि हर प्रोजेक्ट मैजिकल हो जाता है। प्रोजेक्ट में वजूद आता है, प्रोजेक्ट में रिस्पेक्ट आता है, एंड वो है Sanjay Mishra जी का मैजिक। कैसे दादा?
गुड गुड, इतना मत चढ़ा कनन। गुड गुड गुड।
आपने मुझसे कहा इतना मत चढ़ा, वाकई में कॉम्प्लीमेंट सुन के अजीब फील करते हैं आप कि मजा आता है?
हम्म, मतलब कॉम्प्लीमेंट तुम जैसा बंदा जो मतलब दिखता है ना कि टैलेंट है बंदे में, तो अच्छा लगता है कि अगर आप बोल रहे हैं तो, वरना आप रटे रटाए अब हम आपको मिलवाते हैं संजय जी से, तो वो थोड़ा अजीब लगता है। हाँ, तुम्हारे मुंह से ज़्यादा मज़ा आता है सुन के, अच्छा लगता है।
थैंक यू संजय भाई, thank you so much.
thanks.
जैसे मैंने कहा कि जो भी प्रोजेक्ट्स आप करते हैं ऑटोमेटिकली वो रिस्पेक्ट आ जाता है कि संजय भाई ने प्रोजेक्ट उठाया है, सॉलिड होगा, वजूद वाला होगा, राइट?
हाँ जी,
मुझे बहुत अफसोस हो रहा है कि 2023 में भी हम लोग को ऐसी फिल्में बनाने की जरूरत पड़ रही है जहां हम लोग कह रहे हैं यार एजुकेशन इंपॉर्टेंट है, डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए।
ये
And it makes me feel very sad Sanjay भाई कि हम लोग को आज तक ढिंडोरा पीटना पड़ता है कि यार डिस्क्रिमिनेशन छोड़ दो।
यस यस यस।
क्या आप भी वैसे ही फील करते हैं?
हम्म, जी बिल्कुल बिल्कुल, मैं भी आपके साथ इसी देश में जी रहा हूँ। अ, ये वोट की राजनीति और इन चीज़ों से थोड़े परे होने चाहिए कुछ चीज़ें, जैसे हवाएं, पानी, एजुकेशन, ये सब बाकी हॉस्पिटल और सारी चीज़ें तो अलग दूर की चीज़ें हैं, लेकिन ये बेसिक जो एक हक है वो सबको मिलना चाहिए। मतलब अगर हम एजुकेशन में ऐसा कर दें कि नहीं ये जात, ये जात, ये जात, तो फिर देश बड़ा अलग सा पैदा होगा जो आगे आने वाला। लेकिन अब ये नहीं होना चाहिए यार, जिसमें टैलेंट है, जिसको के अंदर जो टैलेंट है उसको सामने आना चाहिए।
आपको लगता है क्या फिल्म है ना, स्किल्स, राइट?
स्किल्स की बात करते हैं हम आजकल बहुत। हाँ हाँ हाँ
पर आपको क्या लगता है कि अब फिल्म इंडस्ट्री में भी लोग सिर्फ स्किल्स पर कंसंट्रेट कर रहे हैं, वो जमाना आ चुका है?
जी, आज से क्या कब से आया हुआ है, काफ़ी समय से आया हुआ है। जिनका कोई गॉडफादर नहीं, कोई कुछ नहीं, वो Shah Rukh Khan बने, वो Akshay Kumar बने, वो Amitabh Bachchan बने, सब कुछ बने। तो स्किल्स तो हमेशा से रहा है यार, स्किल्स को पहचानना एक अलग कला है, उसको पहचानिए। और, और आज देखिए ना आप, पंकज त्रिपाठी, नवाज, इरफान भाई, ये कुछ नाम है, अपने काम से जाने जा रहे हैं, काम से। और काम से जाना जाना ही एक बढ़िया चीज़ है, ना कि ये इनके फूफा जी थे तो इनको जानो, या ये एक विशेष कास्ट के हैं तो इनको हक मिलना चाहिए, नहीं। और ये फिल्म भी ऐसी ही बात करती है। एक बड़ी अच्छी लाइन है इसमें कि बच्चों तुम स्कूल में हो के भी स्कूल में नहीं हो, और गुठली स्कूल के बाहर होते हुए भी स्कूल में।
जी, मैंने ट्रेलर में देखा जी।
जी जी जी, तो हक है उसका और ये होना चाहिए। और ये वाकई बड़ा सैड है कि अब 23 में, 2023 में भी हम कोरोना जैसी चीज़ों को झेलने के बाद, जिसने कुछ नहीं देखा, किसी को भी मार सकता था वो, ना वो जात देख रहा था, ना वो वर्ग देख रहा था, किसी को भी। अब उसके बाद भी हम इस तरह की चीज़ों में फंसे हुए हैं, वापस घूम फिर करके वही जात, नो नो नो, नहीं होना चाहिए।
अगर आपको मालूम होगा, क्या आपको मालूम है कि आपने 33 इयर्स इंडस्ट्री में खत्म किए?
अ, हाँ।
यंग है आप दिल से, हाँ।
हाँ, दिल से, बट 33 इयर्स ख़त्म किए मैंने।
अगर मैं बोलूं फ्लैशबैक्स आपके करियर का, कभी आपने खुद as an actor initial part में या कभी भी डिस्क्रिमिनेशन फेस किया?
मतलब और समझाओ मुझे।
फॉर एग्जाम्पल, जब आप आए इंडस्ट्री में या अपने आप को एस्टैब्लिश करने की कोशिश की, तब क्या आपने रेजिस्टेंस फेस किया?
9 साल तक तो कोई मानता ही नहीं था। सर एनएसडी से हैं, अरे तो डिफेंस में थे तो यहाँ आने की क्या ज़रूरत थी? नहीं, हाँ, नहीं नहीं सर, नेशनल स्कूल और ड्रामा में थे।
डिफेंस,
अच्छा तुम भी एक्टर हो, मतलब वो जो एक एक्टर का जो होता है ना, <clears throat> वो सब था ही नहीं हम में।
वो बॉडी शॉडी वॉक स्वैग कहते हैं।
हाँ, स्वैग जो मतलब <laughs> आप मिल गए इतने ही काफ़ी है, मतलब वैसे ही सा था। लेकिन फिर धीरे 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 जब एक चीज़ तो सोच लिया था कि यहाँ से वापस नहीं जाऊँगा और रहूँगा तो बस सिनेमा लाइन में ही रहूँगा, भले ही मतलब एडिटर बन जाना हो या आर्ट डायरेक्टर बनना हो या कुछ भी, लेकिन काम, क्योंकि प्यार सिनेमा से ही था। क्लास में जब मैं फेल हो जाता था तो वो तो फेल अलग ही चीज़ था, लेकिन उस समय तक मैंने तारकोवस्की देख रखा था, उस वक्त तक मैंने सत्यजीत रे, मृणाल सेन, अदूर गोपालकृष्णन सब देख रखा था, वर्ल्ड के बेस्ट म्यूज़िक सुन चुका था, लेकिन एट्थ में फेल हो जाता था। तो दुनिया तो यही थी, सब कुछ यही था, लेकिन जो भी छोटा मिला, जो भी छोटा मिला वो मेरे लिए पकड़ने वाला होता था कि गुरु ये पकड़ो और चढ़ के दिखाओ, ये पकड़ो चढ़ के दिखाओ। और कोई इंस्टीट्यूट आपको डिग्री एक्टर की नहीं दे सकता, डॉक्टर की दे देगा, सब कुछ दे देगा, लेकिन एक्टर की डिग्री आपको सोसाइटी देती है। यस, ये is an actor, ये है एक्टर। तो वो पाने के लिए आपको बहुत कुछ दिखाना पड़ेगा कनन। कहीं भी जिस फिल्म में आपके डायलॉग भी नहीं है, हीरो के दोस्त हैं खड़े हुए हैं बगल में, लेकिन आए गए राम नहीं हुई आप, कुछ ऐसा करके दीजिए और दिखाइए, फिर ये सारी चीज़ें छोटी हो जाती हैं। फिर लोगों को काम दिखता है कि इस बंदे ने मौके पे चौका मारा है गुरु, ये बंदा सही है।
सर देखा जाए आज के जमाने में ड्यूरेशन कोई देखता नहीं है, अब फाइनली हो चुका है, माने आदमी दो मिनट के लिए आए और उसी में अपना इंपैक्ट छोड़े, जो शायद पीपल लाइक टॉम हैंक्स करते थे, हॉलीवुड में करते थे, नामचीन एक्टर दो मिनट आते थे और इंपैक्ट छोड़ के चले जाते थे।
हाँ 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 जा जाते थे।
जब आपने कहा कि जो भी आता था आप मुट्ठी में रखते थे, राइट, तो उसमें चॉइस रखते थे कि ये करूंगा या नहीं करूंगा, या फिर कहते थे जो आया उठा लिया?
हाँ। देखिए, वो पैसे की बात होती थी कि ये आएगा, मैं एक दिन जाऊंगा, मुझे इतना पैसा मिलेगा और मेरे घर का किराए का तो इस महीने का मुझे तीस दिन कोई टेंशन नहीं है। तो चॉइस नहीं होता था। और मुझे लगता है अच्छा भी था कि चॉइस नहीं था, क्योंकि आप आओ बेटा इसमें कूदो ज़रा, ये भी करके दिखाओ, ये भी कर, और ये अपने लिए भी चैलेंज था कि ये भी करके दिखाओ, ये भी करके दिखाओ, ये भी करके दिखाओ, ये भी करके दिखाओ। तो हर कुछ करो, हर कुछ करो। अभी अब मैं थोड़ा इस स्टेज पे आ गया हूँ कि मैं कह सकता हूँ कि नहीं बॉस, ये मुझे हीरोइन का फादर वाला ना थोड़ा दूर रखो, मैं पैसे भी ज़्यादा लूँगा, किसी और को ले लो। हीरोइन तो हीरोइन ही रहेगी ना, फादर तो तुम चेंज भी कर सकते हो। तो ये चीज़ अब थोड़ा मैं कर रहा हूँ। और एक अच्छी चीज़ ये है कनन की मेरे पास वैसी वैसी स्क्रिप्ट आ रही है जो मैंने बम्बई आने के पहले क्या पैदा होने के बाद पहले भी बाद में या जब भी नहीं सोचा होगा कि ऐसे रोल आएंगे मेरे पास। जैसे एक फिल्म आई थी वध,
जी।
ठीक है यार सर मैंने आपको देख के ये स्क्रिप्ट लिखी है। तो ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट होता है एक्टर के लिए कि आपको देख के कोई स्क्रिप्ट लिखे, तीन महीने आप ही को दिमाग में रख के कि Sanjay Mishra या किसी भी एक्टर को, तो ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट होता है। इसलिए हर छोटे काम मैं अब भी किसी एक्टर से सर न्यू जनरेशन के या अपकमिंग एक्टर्स के लिए क्या कहना चाहते हैं आप, मैं यही कहना चाहता हूँ बॉस हीरो बनने आए हो तो वो एक अलग दुनिया है, और अगर एक्टर बनने आए हो तो वो एक अलग दुनिया है। बड़ा वो जो ह्यूमिलेशन होता है कि हे हट जाइए हट जाइए, अरे सर मैं इसी फिल्म में रोल कर रहा हूँ, अच्छा चल इधर आ जा, ठीक है फलना मैडम आ रही है, हट जाइए।
अच्छा उसके बाद तो ये जो चीज़ आप लेते हो दुआएं तुम तो लेगा बददुआएं कौन, मतलब तो ये सारी चीज़ें आपको एकदम सॉलिड बना देती है बॉस।
जब ये सारी चीजें होती थी आपको दिल में लगता था या फिर आप बोलते थे भूल जाओ इसको?
हाँ जी जी जी। मैं एक बार एक काम कर रहा था, बिल्कुल नया नया था, तो गोरेगांव में स्टेशन पे उतरना पड़ता था। वहाँ से तो मतलब ऑटो वालों को ऐसे करना पड़ता था क्योंकि फिल्म सिटी उस समय बहुत दूर माना जाता था और बीच के ये सारे जो आजकल बिल्डिंग्स और सारी चीज़ें बन गई, खाली होती थी। तो एक ऑटो वाला था, वो भी नया ही नया था, मैंने उसको पकड़ा, मैंने कहा भाई फिल्म सिटी चलोगे? हाँ चलिए। थोड़ा वो हाईवे वे क्रॉस करके जब उस रोड पे चला, उसको थोड़ा हवा ख़राब होने लगा, ये कहाँ ले जा रहा है मुझे, कोई फिल्म सिटी नाम की कोई जगह भी है। अंधेरा था संतोष नगर के आगे, तो मुझे रोक दिया गाड़ी का, नहीं बाप आगे जाओ। मैंने कहा अरे यार तुमसे बात हुई है, चलो वहाँ फिल्म सिटी, वहाँ से लोग आते हैं। अरे ले ले, अब जाने को तैयार नहीं, दूसरा ऑटो नहीं मिल रहा, तो मैं पैदल गया और सेट पर जाते ही और आ गए Amitabh Bachchan. मैंने कहा ये क्यों ऐसे बोला, क्योंकि मैं लेट आया था। आ गए सुपरस्टार Amitabh Bachchan,
ताना मार रहे थे,
ताना मार रहे थे कि आप लेट हो, और जबकि मैं अगर पहुंचा होता तो बिफोर टाइम पहुंचा होता, लेकिन अब ऑटो वाले ने ही उतार दिया यार, और जंगल में अकेला आप, फिल्म सिटी का अगर रोड तुम्हें याद हो पुराना, जो लेपर्ड आ जाते, ये आ जाते, उससे उससे बसते बसते पहुंचा। और जब
इनफैक्ट उस समय लोग कहते थे कि इस समय के बाद जाना ही मत उस एरिया में।
ज, ज, उस एरिया में, उसमें मैं पैदल गया था और उस सज्जन ने मुझे कहा आ गए Amitabh Bachchan, तो बड़ा अजीब सा लगा। लेकिन आज जब उसको सोचता हूँ वो सज्जन कहाँ हैं जिन्होंने ये डायलॉग बोला था आ गए Amitabh Bachchan, I don't know कहाँ है वो, कुछ अच्छा कर भी नहीं रहे होंगे या कर रहे होंगे तो कहाँ कर रहे होंगे। लेकिन आप तो दिल में लगती थी बात, लगती तो थी, लेकिन लगा कि ये सब तो कड़वी दवा पियो तो मलेरिया तो जाएगा, लेकिन दवा तो कड़वी आपको चाहिए ही चाहिए। तो वो ठीक था, वो अच्छा आपको सॉलिड बनाया। आज कोई भी कुछ भी बोलता रहे, कोई फर्क नहीं पड़ता।
अभी तो आप सक्सेसफुल हो तो शायद कोई कुछ बोलता ही नहीं होगा।
सक्सेसफुल पता नहीं किसको कहते हैं, लेकिन अब लोग नहीं, सामने तो नहीं बोलते।
जी। मुझे मनोज भाई पांच छह हफ्ते पहले कह रहे थे कि जब वो रेड कार्पेट में आते थे तो लोग बोलते थे अरे ये कौन आ गया, वो कैमरा मूव कर देते, उनसे हटा देते थे, हटाना।
हाँ, इनको हटाओ ना, क्या करना। हाँ।
और मनोज भाई खड़े रहते थे कि भाई कोई तो मुझे शूट करे कैमरा पे, और वो खड़े रहते थे एक दो मिनट, फिर निकल जाते थे।
हाँ।
और वो लोग प्रिटेंड करते थे कि वो बिजी है कैमरा वाले, ऐसे करते थे आपस में, क्योंकि उनको फुटेज नहीं लेना था।
हम्म। हाँ।
नवाज भाई ने भी मुझे कहा था ये कि अब लोग कहते हैं कितने हैंडसम हो यार तुम नवाज भाई, क्या लुक है, सांवले हो, पतले हो, अच्छे हो।
बिल्कुल,
और उस समय लोग बोलते थे कि कौन है ये, यू नो, छोड़ना इसको बिल्कुल।
हाँ, छोड़ना, हाँ।
तो बोला अभी सडनली लोग मुझे बोल रहे हैं सेक्सी आदमी वगैरह वगैरह
हाँ, टैलेंटेड, टैलेंट की खान, सर आप हैं तो सर मुस्कुराइए, सर ये ये वक्त है, ये वक्त है, ये वक्त है, शायद ये वक्त है।
सब आप है तो जहान है।
इसलिए मैं कहता हूँ एक्टर्स या किसी को भी कि आप सक्सेसफुल होते हैं तो आप सक्सेसफुल नहीं होते हैं, वक्त के साथ आप सक्सेसफुल। तो वक्त को कभी मत भूलिएगा, वक्त को कभी मत भूलिएगा। आप आज कर लीजिए कैमरा टर्न, मैं तो अपने तरफ से तैयार होके आया था कि आप मेरा स्वागत करेंगे, लेकिन नहीं कर रहे, नहीं कर रहे। जिस दिन करने लगेंगे तब भी मैं ऐसा ही रहूँगा सर कि ठीक है, आपको ऐसा लग रहा है। ये होता है, ये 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 चीज़ें फिर आप उसको दिल में रखते हैं कि बॉस यही एक ही यही वक्त था जब ये आदमी मुझे बात नहीं कर रहा था कि कौन है भाई, हटा कैमरा इधर से, और आज वही मुझसे कह रहा है कि सर प्लीज़ एक आपका।
ये चीजें आप याद रखते हो?
हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं याद रखेंगे, ये दिल से लगी हुई चीज़ें हैं। लेकिन माफ़ कर दो, हे जीसस, इनको मालूम नहीं कि ये क्या कर रहे हैं या क्या बोल रहे हैं, माफ़ कर दो। बहुत अजीब सी इंडस्ट्री है ना, हर कोई यहाँ बड़ा ही बनने आता है और नहीं बन, बन पाता है तो वो फ्रस्ट्रेशन जो है वो चाहे कोई भी हो, कोई भी हो, जर्नलिस्ट हो, कैमरामैन हो, साउंड वाला हो, कॉस्ट्यूम वाला हो, कोई भी हो, सबके अंदर वो एक चीज़ रहती है।
इनफैक्ट क्या होता है कि जिन लोगों का आपने नेम किया, हम सबको रोज प्रूव करना पड़ता है।
हाँ,
कोई सुपरस्टार भी हो, शाहरुख भाई भी हो, इतने साल काम करने के बाद दो फिल्में चली गई तो माने खत्म, he is over, he is finished हो जाता है।
बात भी, हाँ हाँ, रोज आपको प्रूफ करना है
माने रोज सुबह आप उठते हो, बच्चन साहब को रोज उठ के अभी भी प्रूव करना पड़ता है।
सबको, सबको, सबको। और ये एक अच्छी चीज़ भी है कि ये नहीं कि लग गया तिलक अब बस बैठे हुए, अब प्रूफ नहीं करना। नहीं, प्रूफ तो आपको करना ही करना है रोज। एज ए फादर आपको प्रूफ करना है यार रोज, यस मैं फादर हूँ। तो ये तो, ये तो जिंदा रहने का मेन वो है कि हम प्रूफ करना बंद कर दिए हम सबको, नहीं तो फिर हम वही नहीं हो जाएंगे। ऑफिस में वह काम किए, शाम में आए, दो पैक बनाए, टीवी देखे, कल सुन नाश्ता करा दियो, ठीक है, परसों बुआ की शादी है वहाँ ले चलेंगे, गाड़ी वहाँ से ले, नहीं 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 नहीं, रोज का एक प्रूफ। अब ये पिक्चर जिस दिन आएगी, ये ऐसी नहीं कि पहली पिक्चर आ रही है, लेकिन एक दिन पहले से ही धक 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 धक, और ये धक धक ख़त्म हो जाए तो फिर क्या रखा है।
एक डर, फर्स्ट डे शूटिंग पे जाने का एक जो डर होता है, पता नहीं क्या होगा, अरे इतने शूटिंग पे गए हो क्या होगा यार, नहीं यार बहुत डर लग रहा है, बहुत डर लग रहा है यार। अरे मत डरो, आप जैसे एक्टर डरेंगे तो हम क्या, हमारा क्या। नहीं, हमेशा आपका काम पहली बार लोगों के सामने आ रहा है, मतलब एक काम, वो नर्वस एनर्जी कभी-कभी बड़ा काम करती है।
सर ये मैंने सुना और मुझे करेक्ट करिए if I am wrong, और एक बहुत ही जाने माने एक्टर ने मुझे बोला, जो अच्छे एक्टर हैं, जाने माने अलग होता है, अच्छा एक्टर होना अलग होता है, दो चीज अलग है।
हम्म। अच्छा एक्टर, हाँ। हाँ।
तो उन्होंने मुझे बोला कि कभी कभार एक लीडिंग एक्टर होते थे सेट पे, तो वो बोलते थे ये आ रहे हैं, तो जब वो चाय पीने जाते थे, वो कैरेक्टर एक्टर जो कहते हैं, वो वापस आते थे तो लाइनें कम हो जाती थी,
हाँ। हाँ,
क्योंकि सामने वालों को मालूम था कि ये एक लाइन भी बोलेगा तो खा लेगा मुझे।
मुझे खा जाएगा। हाँ।
आपके साथ हुआ
अ, नहीं, कभी नहीं हुआ होगा तो मुझे बताया नहीं गया होगा।
कभी नहीं?
इनसिक्योरिटी, इनसिक्योरिटी, हम अपने आप को देखने लगते हैं, इंडिविजुअल हो जाते हैं, हम सीन को नहीं देखते कि वो दो लाइन जब तक नहीं बोलेगा सीन सही नहीं होगा।
जी,
एक होता है ना कि पहले उसके लाइंस काट दो। एक तो सबसे पहले हम इंडियन फिल्म वाले, एक ये Bollywood नाम जो है ना बहुत बुरा है, बहुत
मुझे भी अच्छा नहीं लगता है।
तो हम जो सिनेमा वाले, इंडियन सिनेमा वाले, सबसे ज़्यादा लाइंस, डायलॉग्स हमारे वाला बहुत ये थे। जबकि मैं एज एन एक्टर मानता हूँ या एज ए ह्यूमन मानता हूँ कि हॉर्न क्यों बजाना पड़ता है, क्योंकि सामने वाला या तो गलत है या टेढ़ा मेढ़ा ले रहा है, तब आप ए, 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 लास्ट एक्सप्रेशन है ना, उसके बाद भी नहीं सुन रहा तो शीशा उतार के मैं कुत्ते क्या कर रहा है भाई, है कि नहीं?
आज ही।
लास्ट एक्सप्रेशन तो, तो भाषा लास्ट एक्सप्रेशन, आपकी आंखों से वो बात पता चल जानी चाहिए।
और लाइंस ओवररेटेड है,
मतलब लास्ट है कि बोलना पड़ रहा है, मैं इंटरव्यू दे रहा हूं, ये बोलने की जरूरत नहीं है भाई, ये इंटरव्यू ही चल रहा है, समझ रहे हो? मैं हाँ, तो हमारे आज भी देखो हम लोग जैसे एक्टर्स हैं, सर कोई डायलॉग बोलिए ना, डायलॉग हमारे यहाँ बहुत सुना, क्या डायलॉग बोलते हैं यार वो, क्या डायलॉग बोलते हैं यार वो, क्या डायलॉग बोलते थे वो यार, क्या डायलॉग बोल, डायलॉग ही हमारे यहाँ मेन एक्टिंग का वो रहा है।
सवाल पूछ रहा हूं।
तो यार कहीं इसका डायलॉग कटवाओ, ये ज़्यादा बोलेगा तो कहीं मेरा ख़राब ना हो जाए, तो वो सिचुएशन में नहीं जाते। तो फिर ऐसे एक्टर्स की फिल्में भी ऐसी ही होती हैं, सॉरी टू से, बट ऐसी ही सी होती है कि ये अपना बोल गए, ये मेरे बेल बॉटम दिख रहे हैं कि नहीं, और मेरे बाल ठीक है कि नहीं, और डायलॉग ठीक है कि नहीं, ये जो बोलेगा तेल बेचे, मेरा अपना ठीक होना चाहिए। तो फिर वो बड़ा इंडिविजुअल टाइप का एक कैलेंडर बन जाता है, यू नो।
फिल्म नहीं होती, इमोशन नहीं होता, वो सारी चीज़ें नहीं होती।
और कभी कभार ये होता है सीन्स में कि एक इंसान बोलते जा रहा है और दूसरा सिर्फ सुन रहा है और रिएक्ट मार रहा है।
सुन रहा है, हम्म,
कभी कभार आपकी आंखें वो इंसान जो ज्यादा बोल नहीं रहा है या शायद मौनव्रत में उन पे चली जाती है।
वो उन पे चल जाती है। दैट्स वाई मैं कभी कभी रिएक्टर बोलता हूँ, एक्टर नहीं, reactor. You have to react.
Sir आपने इतने सारे अवार्ड जीते हैं, राइट?
हाँ,
एक प्लेटफॉर्म है रेडिट करके, आपको मालूम है कि नहीं? नहीं, रेडिट सबको अपनी औकात दिखा देता है।
I don't know.
एक प्लेटफॉर्म है, माने बैंड बजा देता है अप फ्रंट, ठैक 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 ठैक। कभी कभार सही होता है, गलत होता है, बट बहुत डायरेक्ट होता है। वहां पे लोग कहते हैं कि Sanjay Mishra probably one of the finest actors in the country, उनको नेशनल अवार्ड नहीं मिला है। ये सारे डायनामिक्स आप सोचते हैं?
हाथ में आ जाए तो अच्छा लगता है, लेकिन जब कोई ऑडियंस देख के कहती है ना सर रुला दिया सर आपने, फिर वो लगता है कि मिल गया सारे अवार्ड्स मेरे हाथ में। किसी अवार्ड लेने के लिए मुझे किसी को कि सर हेलो सर मुझे अवार्ड दीजिएगा, ये करना पड़े तो नो, नेवर। नहीं मिला, नहीं मिला। ये मेरा दुर्भाग्य है या उनका दुर्भाग्य है, या शायद मैंने अभी तक ऐसा कोई काम नहीं किया है कि वो चीज़ मेरे पास आए। मैं उसमें नहीं घुसता हूँ। मेरी ऑडियंस, मैं एक डेथ बेड पे लेडी थी, येलो हो गई थी, उसके हस्बैंड ने मुझसे रिक्वेस्ट किया, वो बहुत बड़ी फ़ैन है आपकी, एक बार उनसे मिल लेंगे। और मैं खुद बीमार था, अपने हॉस्पिटल के कमरे से उनके कमरे में गया और मतलब बात ऐसी थी कि बस कल तुम मर जाओगी या आज मैं जा सकता हूँ, डेथ। और वो हस्बैंड ने कहा देखो कौन आया है। वो पलटी और मुझे देख के मुस्कुरा दी। सर मेरे हाथ से वो डंडा जो मैं पकड़ के गया था वो गिर गया और मुझे लगा, मुझे मतलब एक डेथ बेड पे लेटी हुई महिला, उसके बच्चे भी वहाँ हैं, बहुएं भी वहाँ हैं, वो आपको देख के मुस्कुरा रही है, ऐसा क्या किया होगा आपने उसके लिए। सारे अवार्ड्स मुझे वहीं मिल गए, सारे अवार्ड। अब उसके बाद अगर मिल जाते हैं तो ठीक है, वाह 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 वाह, घर में सजाने के काम आते हैं, बच्चों को काउंट करना मैं और पापा को my father gets this, my father gets this, वो ठीक है। लेकिन हम लोगों को हॉल में ही कामयाब देखते समय लोगों ने आँख-, आंखों से आंसू पोंछा है, मुझे गले लगा के रोया, यही सब अवार्ड्स मेरे लिए ज़्यादा बेहतर है। उसके बाद कोई मिलता है तो ठीक है, नहीं तो नो।